Hello Everyone, Aaj ke is video में हम बात करने वाले हैं Periset Syrup के बारे में, जो कि इस सिरप का इस्तेमाल वॉमिटिंग से जुड़ी समस्याओं में इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा भी इसे और भी बहुत से पर्पज़ों में इस्तेमाल किया जाता है। तो आज के इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं Periset Syrup के बारे में। इसमें कॉम्बिनेशन क्या है, कॉम्बिनेशनों का क्या काम है, कौन-कौन से पर्पज़ों में इस्तेमाल करते हैं, क्या डोज है, क्या साइड इफेक्ट है, किसे नहीं लेना है, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं Periset Syrup, जो कि अड़तीस रुपये की प्राइस में तीस एम एल की पैकिंग में बहुत ही आसानी से आपके पास के मेडिकल स्टोर पर अवेलेबल हो जाता है। अब बात करते हैं Periset Syrup में क्या-क्या कॉम्बिनेशन है। तो इसमें एक ही कॉम्बिनेशन है Ondansetron। Ondansetron जो कि एक तरीके का सेरोटोनिन five H T three receptor agonist है, जो कि यह एंटी एमेटिक क्लास से बिलोंग करने वाला यह मेडिसिन है Ondansetron। अब बात करें Ondansetron का कौन-कौन से पर्पज़ों में या Periset का इस्तेमाल किन-किन पर्पज़ों में किया जाता है, तो इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा पोस्ट ऑपरेटिव नोजिया, जैसे किसी प्रकार के कोई ऑपरेशन होने के बाद वॉमिटिंग होने की समस्या होती है, तो उन सभी समस्याओं में इस्तेमाल किया जाता है। पर इसे बहुत ज़्यादा बच्चे से जुड़ी समस्याओं में, जो कि वॉमिटिंग और दस्त होने की समस्या होती है, उल्टी दस्त होने की समस्या होती है, तो उन सभी पर्पज़ों में नॉर्मल कंडीशन में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। खासतौर पर यह उल्टी को दूर करने के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इसके साथ ही साथ इसे बाउल सिंड्रोम के पर्पज़ में भी इस्तेमाल किया जाता है। इसके साथ ही साथ कीमोथेरेपी के बाद जो भी कैंसर पेशेंट्स होते हैं उनकी वॉमिटिंग या नोजिया जैसी समस्या होती हैं, तो उन सभी कंडीशनों में भी इसे दिया जाता है। इस कॉम्बिनेशन को Ondansetron का इस्तेमाल किया जाता है। इनकी यह बेनिफिट होते हैं। बात करें इस दवा का क्या डोज है, जो कि यह सिरप फॉर्म में है, बच्चे को दिया जाता है, नवजात बच्चे को भी दिया जाता है, पर उसमें डिफरेंस होता है कि नवजात बच्चे को अलग डोज दिया जाता है, जो भी एक साल से ऊपर के बच्चे होते हैं उनमें अलग डोज की दी जाती है। इसलिए आप इसका दवा का डोज का कन्फर्मेशन डॉक्टर की रेख देख में करें, क्योंकि डिपेंड करता है कि बच्चे की एज क्या है, हेल्थ की कंडीशन क्या है, इस हिसाब से इसका डोज कंफर्म होता है। नॉर्मली एक साल से बच्चे को आप दो से अढ़ाई एम एल तक दिया जा सकता है। इसलिए इस दवा का डोज का कंफर्मेशन डॉक्टर की रेख देख में करें। इस दवा का डॉक्टर के सलाह के बाद ही करें, किसी के बताए जाने पे आप बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें या इस्तेमाल करने के लिए ना दें बच्चे को। बात करें क्या नुकसान हो सकता है, अगर सूट नहीं करता है तो त्वचा में लालीपन, बहुत ज़्यादा नींद लगना, पेट में दर्द होना, हाथ पैरों से पसीना आना, कब्ज की समस्या, भूख ना लगना, इस तरीके के नुकसान देखने को मिल सकता है। किसे नहीं लेना है, अगर आप प्रेग्नेंट लेडी हैं, ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं या आपको कोई भी क्रिटिकल मेडिकल कंडीशन में कोई मेडिसिन कोर्स चल रहा है, तो इन सभी कंडीशनों में डॉक्टर से सलाह जरूर लेने के बाद ही इस्तेमाल करें। किसी के बताए जाने पर आप इसे बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें। तो यही था Periset Syrup के बारे में और Ondansetron कॉम्बिनेशन के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो या जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.